बिहार सरकार के माननीय मंत्री नीरज सिंह बबलू जी, जीतन राम मांझी जी को आपके सजेशन की कोई जरूरत नहीं है। ना वो संन्यास दे रहे हैं और ना ही राम नाम जपेंगे। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, अगर जीतन राम मांझी जी ने अपने चार विधायकों का सहयोग आपके साथ से हटा लिया ना, तो जो आज मंत्री बने घूम रहे हैं ना, और उसी की वजह से लोग आपका बयान ले रहे हैं ना, सड़क पर आ जाइएगा।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। बिहार में सीएम nitish kumar की सरकार गिरने वाली है। बता दें कि लगातार जिस तरह से जीतन राम मांझी को बीजेपी वाले खरी खोटी सुना रहे हैं, इसको लेकर अब हम के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने चेतावनी दे दी है। बता दें कि दानिश रिजवान ने कहा है कि हमारे चार विधायक गठबंधन में हैं और अगर हमने अपना समर्थन वापस लिया तो आप मंत्री मंत्री खेलते रहिएगा और घूमते रहिएगा। क्या कुछ कहना है हम के प्रवक्ता दानिश रिजवान का, किस तरह से उन्होंने बीजेपी वालों को ये चेतावनी दी है, आप पहले उनकी पूरी बातों को सुनिए।
बिहार सरकार के माननीय मंत्री नीरज सिंह बबलू जी, जीतन राम मांझी जी को आपके सजेशन की कोई जरूरत नहीं है। ना वो संन्यास दे रहे हैं और ना ही राम नाम जपेंगे। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, अगर जीतन राम मांझी जी ने अपने चार विधायकों का सहयोग आपके साथ से हटा लिया ना, तो जो आज मंत्री बने घूम रहे हैं ना, और उसी की वजह से लोग आपका बयान ले रहे हैं ना, सड़क पर आ जाइएगा। इसलिए बयानबाजी करने से पहले बीस बार सोच लीजिए कि किसके ऊपर में क्या बोल रहे हैं। रही बात जीतन राम मांझी जी के स्टेटमेंट की, तो आपके भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता पश्चिम बंगाल के प्रभारी हैं कैलाश विजयवर्गीय जी, सीधे तौर पे कहते हैं कि सेकुलर लोग जानवर से भी बदतर स्थिति में हैं। सेकुलर लोगों के शुमार जानवरों से भी बदतर कैटेगरी में वो करते हैं। तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी खुद को सेकुलर कहते हैं, आप भी खुद को सेकुलर कहते हैं, इसका मतलब है आप जानवर हैं। अगर किसी के स्टेटमेंट के ऊपर में आप उनको इस तरह की बातें कह रहे हैं, तो सबसे पहले कैलाश विजयवर्गीय जी से कहिए कि विजयवर्गीय जी आप जाइए राजनीति से संन्यास लिए। कई सभाओं में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भी स्लिप ऑफ टंग हुई है, तो क्या आप उनको यही सजेशन दीजिएगा? इसीलिए कह रहे हैं, बयानबाजी करने से पहले बीस बार सोच लीजिए। जिसके सहारे मंत्री बने हुए हैं ना, अगर उन्होंने अपने चारों विधायकों का समर्थन वापस ले लिया ना, तो सड़क पर राम नाम फिर, गाते फिरिएगा और आपको अपनी हैसियत और हद सब कुछ पता लग जाएगी। इसलिए बयानबाजी करने से पहले बीस बार सोचिए।
तो बता दें कि लगातार बिहार में जो विवाद है वो एनडीए गठबंधन में देखने को मिल रहा है। एक तरफ हम पार्टी है तो दूसरी तरफ बीजेपी वाले भी एक भी मौका नहीं छोड़ रहे। जिस तरह से, अ, बीजेपी के नेता नीरज कुमार बबलू ने जीतन राम मांझी को संन्यास लेने की बात कही, इसको लेकर अब हम पार्टी का गुस्सा सामने आया है। बता दें कि अपने बयान में हम के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने यह साफ कर दिया है कि गठबंधन में हमारे चार विधायक हैं और अगर हमने अपना समर्थन वापस लिया तो आप रोड पर आ जाइएगा और जो मंत्री बनकर आप घूम रहे हैं, आपके पास मंत्री बनने का भी कोई अधिकार नहीं रहेगा। ऐसे में ये जरूरी है कि आप अपने हद में रहकर बातें कीजिए। तो लगातार ये बीजेपी और हम के बीच का जो विवाद है वो बढ़ता ही जा रहा और यही वजह है कि सरकार गिरने तक की नौबत आ गई है। ऐसे में अब ये बखेड़ा और कितना आगे बढ़ता है और क्या कुछ हम और बीजेपी की तरफ से कही जाती है, ये तमाम बातें देखने वाली होगी। लेकिन इस वक्त ये चेतावनी हम पार्टी की तरफ से इसमें सीधे सीधे सरकार गिरने की बात कही गई है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।